Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आज आपके लिए क्या हैं। और ये बिल्कुल टाइमलेस रीडिंग है, जब भी ये रीडिंग आपकी नज़र से गुजरेगी ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच, आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। मैं ये वाला डेक यूज़ कर रही हूँ आज। सो स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स मेरे व्यूअर के लिए क्या हैं। तो हमारे पास आया है the high priestess, eight of wands, the devil, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स। ओके, कार्ड नीचे गिर गया, please bear with me. Card मैंने उठा लिया है, three of cups, knight of wand, sorry king of wands, knight of wands. हो सकता है कि वो नाइट ऑफ वॉन्ड्स की तरह एक्ट कर रहे हैं। टू ऑफ कप्स है, मिस्टीरियस है ये इंसान। The moon. सो आप लोग मुझे रिलेशनशिप में नज़र आ रहे हैं, म्यूचुअल कनेक्शन है, म्यूचुअल लव है, बट ये इंसान अक्सर इस तरह से बिहेव करते हैं कि आपको कन्फ्यूजन होती है कि उन्हें आपसे प्यार है या नहीं। उनके बिहेवियर को देखकर आपको समटाइम्स कन्फ्यूजन होती होगी। Queen of pentacles, ten of pentacles bottom पर है। सो सो फार ये बहुत अच्छी एनर्जी है। Six of swords, nine of swords, the hierophant. I do feel कि ये इंसान आपसे कमिट करना चाहते हैं, आपके साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं। मतलब वो बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देखते हैं इस कनेक्शन में। उनको लगता है कि आप लॉन्ग टर्म बहुत अच्छे से चल सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा अच्छा लॉन्ग टर्म आपका कनेक्शन रहेगा, आप लोग ग्रो कर सकते हैं साथ में, लाइफ बहुत अच्छी होगी, स्टक नहीं होगी लाइफ, बच्चे अच्छे होंगे, बच्चों की आगे जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी होगी, तरबियत बहुत अच्छी होगी बच्चों की, दे रियली फील। यहाँ पर Capricorn, Aries, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। इसमें से कोई आपका या आपके पार्टनर का हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। आपने ज़्यादा एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, इन दो कार्ड्स के साथ आई रियली फील ये इंसान बहुत कैरिज्मेटिक हैं, बहुत हैंडसम हैं, ब्यूटीफुल हैं, बहुत ज़्यादा उनकी पर्सनैलिटी अच्छी है, बट ये इंसान बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस भी हैं। मतलब कई बार आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि उन्हें आपसे वाकई प्यार है या नहीं। कई बार आपको ऐसा लगता होगा कि मे बी ये इंसान, वही नाइट ऑफ वॉन्ड्स वाली बात है, कभी कभार आपको ऐसा लगता होगा कि मे बी ये इंसान सीरियस नहीं है इस कनेक्शन के बारे में या आपके बारे में। और फिर कभी कभार ये इंसान बहुत ज़्यादा आपको अपने लव से, अपने टाइम से और अटेंशन से शावर करते हैं। आप देखिए कि ये एट ऑफ वॉन्ड्स और टू ऑफ कप्स में हमें नज़र आ रहा है कि ये इंसान समटाइम्स आपको बहुत ज़्यादा वक्त देते हैं, बहुत ज़्यादा आपको शावर करते हैं, अपने प्यार से कम्युनिकेट करते हैं, अपने डीपर इमोशंस, अपनी फीलिंग्स आपके साथ शेयर करते हैं, आपको परस्यू करते हैं, अभी भी करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार आप फील करते हैं उनके साथ। बट समटाइम्स आपको कन्फ्यूजन होती है उनके बिहेवियर को लेकर, क्योंकि समटाइम्स वो बिल्कुल खामोश हो जाते हैं, मे बी आपको गोस्ट करते हैं, या समटाइम्स वो बिल्कुल ऐसे बिहेव करते हैं कि आप डीकोड नहीं कर पाते, आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या चल रहा है। आई रियली फील कि आपके पर्सन के पास्ट में कोई ऐसी चीज़ है, कुछ ऐसा रहा है जिसको वो अभी तक हील नहीं कर पाए हैं। अब ये कुछ भी हो सकता है, ऑब्वियसली मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि बहुत से लोग ये रीडिंग देख रहे हैं, तो सबके लिए ये वाला मैसेज डिफरेंट होगा। बट आई रियली फील कि आपके पर्सन के पास्ट में कोई ऐसी चीज़ थी जिसको वो हील नहीं कर पाए हैं, जिसके साथ वो अभी भी कनेक्टेड हैं। मे बी दे फील कि इस चीज़ को वो कभी भी हील नहीं कर पाएंगे। मतलब एक ऐसा स्कार, एक मतलब एक ऐसा निशान है जिसको वो कभी हील नहीं कर पाएंगे। I don't know ये क्या चीज़ है, बट दे रियली फील कि कुछ ऐसा है जिसको वो कभी हील नहीं कर पाएंगे, जो कि गलत है। आप हील कर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, बट उनको ऐसा लगता है कि वो इस चीज़ को हील नहीं कर पाएंगे। जब आप उनकी ज़िंदगी में आए थे तो उनको फ़ील हुआ था कि वो हील कर सकते हैं, बट जैसे जैसे टाइम गुजरता गया वो चीज़ आप लोगों के इस कनेक्शन को अफेक्ट करती है टाइम टू टाइम। तो इसीलिए आप कभी कभार अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं कि आपके पर्सन जिस तरह से बिहेव कर रहे हैं वो क्यों बिहेव कर रहे हैं इस तरह से, क्योंकि उनको ख़ुद भी समझ में नहीं आता है कि कभी कभार उनके इमोशंस इतने ज़्यादा अप डाउन क्यों हो रहे होते हैं, क्योंकि ये जो भी चीज़ें उनके पास्ट में थी, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप बहुत क्यूरियस हो रहे हैं हो सकता है कि किसी ने उन्हें बहुत ज़्यादा रिजेक्ट किया, हो सकता है उनके पेरेंट्स से रिलेटेड कोई ट्रॉमा है, हो सकता है कोई गुज़र गया उनके पेरेंट्स में से ऑब्वियसली, इसलिए फिर वो उनको नहीं भुला पा रहे हैं, उनको तकलीफ़ होती है हमेशा, वो नहीं हील कर पाए। कुछ लोग कर जाते हैं, कुछ लोग स्ट्रेंथ बनाते हैं अपनी तकलीफ़ को, ग्रो कर जाते हैं ज़िंदगी में, बट कुछ लोग वहीं स्टक हो जाते हैं जब उन्हें कोई पेन होती है, कुछ ट्रॉमा होता है उनको, तो वो फिर नहीं हील कर पाते हैं। सो मे बी आपके person is one of those. जब वो आपके साथ होते हैं उन्हें बहुत अच्छा फील होता है, जैसे वो भूल जाते हैं। जब वो आपके साथ होते हैं तो वो भूल जाते हैं कुछ टाइम के लिए अपनी पेन, वो ट्रॉमा, वो तकलीफ़, वो भूल जाते हैं। दे रियली फील कि आप बहुत ज़्यादा नर्चरिंग हैं, आपकी बहुत ज़्यादा रिजेम्बलेंस है उनकी मदर से या उनके फादर से। अगर आप फीमेल हैं, दे रियली फील कि आपकी उनकी मदर से बहुत ज़्यादा रिजेम्बलेंस है। आपका लव जो है वो बहुत मदरली या फादरली है, बड़ा प्योर लव है आपका, प्रोटेक्शन है आपके प्यार में, केयर है और बड़ी अनकंडीशनल आपका लव है और आपकी फीलिंग्स हैं। सो, आपकी जगह बहुत ख़ास है उनकी ज़िंदगी में। एंड दे रियली फील कि वो आपके साथ फैमिली बनाएंगे, बनाना चाहते हैं, आपके साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं, आप उनके पोटेंशियल पार्टनर हैं। मतलब उनको लगता है कि इस कनेक्शन में बहुत पोटेंशियल है, ये कनेक्शन इसकी वजह से आप दोनों ग्रो करेंगे। मतलब वो पूरी फैमिली आपके साथ अपनी इमेजिन करते हैं। So this person wants to settle down. इंसान आपके साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं, बट I feel कि द प्रॉब्लम इज़ कि जो चीज़ कभी कभार आप लोगों को अफेक्ट करती है, जो ये डेविल एनर्जी है हमारे पास, इसकी वजह से आपको डाउट होता होगा, इसकी वजह से आप परेशान होते हैं कि क्या मुझे वाकई ही इस कनेक्शन में रहना है या नहीं, क्योंकि मेरे पर्सन के बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स हैं, ये इंसान एक दिन कुछ है, अगले दिन कुछ और है, कंसिस्टेंट नहीं है बेसिकली इनका बिहेवियर। इसीलिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स मेरे मुंह से निकला था। और फिर किंग ऑफ वॉन्ड्स में भी थोड़ी सी झलक है नाइट ऑफ वॉन्ड्स की। किंग ऑफ वॉन्ड्स मेरे लिए बहुत ज़्यादा मैच्योर कार्ड नहीं है। अगर इसकी जगह किंग ऑफ सोर्ड्स भी होता तो वो बहुत ज़्यादा मैच्योर होता, बिकॉज वो एक डायरेक्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड और ऑनेस्ट एनर्जी है। ये थोड़ी सी शेकी एनर्जी आप कह सकते हैं, थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जी आप कह सकते हैं, थोड़ी सी है, मतलब बहुत सीरियस एनर्जी नहीं है। सो ये चीज़ थोड़ा सा आपको डिसअपॉइंट करती है टाइम टू टाइम, जो उनके बिहेवियर में है, जो उनके पास्ट की वजह से है, तो ये चीज़ आपको डिस्टर्ब कर रही है, आई फील अफेक्ट कर रही है इस कनेक्शन को। सो यही एक प्रॉब्लम है इस कनेक्शन में।
सो, अब हम कुछ ऑरिकल्स देख लेते हैं, कुछ फर्दर देखते हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं और क्या थॉट्स हैं। ये देखिए, डेक को आधा किया, wedding and past life relationship. So they really feel कि आप उनके सोलमेट हैं, आपके साथ एक बड़ा डीप कनेक्शन है। मतलब आपकी जगह कोई और होता तो शायद उनको कभी बर्दाश्त ना करता, शायद उनके साथ बहुत पहले का ब्रेकअप कर चुका होता, बट आपने उनके सारे फ्लॉज को देखते हुए, हर चीज़ को देखते हुए उनके साथ एक कनेक्शन बिल्ड किया, उन्हें अंडरस्टैंड करने की कोशिश की हमेशा। सो इस चीज़ को वो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं एंड रियली रियली फील कि आप उनके सोलमेट हैं। वो इस टर्म से भी वाकिफ़ हैं, मे बी उन्होंने आपको कहा होगा you are my soulmate, चाहे उनको ना पता हो कि सोलमेट क्या होता है, बट they feel कि you are their soulmate, जो एक बहुत ख़ास इंसान होता है, जो हर कोई नहीं होता है, इतना वो ज़रूर जानते हैं। तो we have retreat. अगर आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं, वो इस मैरिज को हील करना चाहते हैं। आ, बाकी कलेक्टिव के लिए वो इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं। It's time to disconnect from the world. So maybe वो लिटरली लाइक हर चीज़ से डिटैच होकर आपके साथ एक हीलिंग टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। मेक द एफर्ट. ये इंसान आपके साथ एफर्ट करने के लिए तैयार हैं आपके लिए। रिलीज़ योर एक्स, और ये है पास्ट एनर्जी जिसको उनको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। They they know this, the time has come to clear your energy. So basically आपके पर्सन <clears throat> excuse me, उनको डीप डाउन ये रियलाइजेशन है कि ये जो डेविल एनर्जी है, अब टाइम आ चुका है कि मैं इसको रिलीज़ कर दूँ। उनको ये रियलाइजेशन हो रही है बेसिकली, क्योंकि ये हमारे कनेक्शन को अफेक्ट कर रही है, ये मेरा ट्रॉमा, ये मेरा past, I can't help it, लेकिन ये मुझे अफेक्ट कर रहा है मेरा पास्ट। बट अब टाइम आ चुका है क्योंकि मुझे इस इंसान के साथ फैमिली बनानी है, मुझे सेटल डाउन होना है इस इंसान के साथ, इसलिए मुझे अब अपने इस पास्ट को रिलीज़ करना होगा। वो ट्राई भी करते हैं बट हो जाता है कभी कभार फिर वो चीज़ उनके ऊपर हावी हो जाती है, उनका ट्रॉमा, उनकी तकलीफ़, और फिर वो उसकी फ्रस्ट्रेशन आपके ऊपर निकालते हैं। I do feel के वो आपको हर्ट करते हैं उस ट्रॉमा की वजह से, उस तकलीफ़ की वजह से। Let's see one more card spirit, deception. So ये इंसान अपने इमोशंस हाइड करते हैं आपसे। I also feel may be ये जो ट्रॉमा है इसके बारे में उन्होंने आपको नहीं बताया है, मे बी आप में से कुछ लोग जानते हैं, कुछ उनके पास्ट में ऐसा है जो उन्होंने आपको नहीं बताया है।
बॉटम पर हमारे पास है रोमांटिक फीलिंग्स, तो इसमें तो कोई शक नहीं है, ऑब्वियसली हमारे पास बहुत सारे कार्ड्स हैं जो उनकी फीलिंग्स के बारे में हमें बता रहे हैं। आपकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है उनकी ज़िंदगी में, आपने उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा क्वालिटी ऐड की है, बहुत ज़्यादा आपने उनको हील भी किया, मतलब काफ़ी हद तक वो हील हुए भी, बट वो चीज़ कर रही है उन्हें अफेक्ट। Let's see more. लेकिन अच्छी बात यह है कि उनको रियलाइज़ हो रहा है कि मुझे अब इस चीज़ को हील करना है, मुझे रिलीज़ करना है अपने पास्ट को। The time has come to clear your energy. So वो क्लियर करना चाहते हैं, ऑब्वियसली वो हील करना चाहते हैं, मतलब एक ऐसे पॉइंट पे आना चाहते हैं जहाँ पे वो सारी चीज़ें आप दोनों के कनेक्शन को अफेक्ट ना करें। सो let's see ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं। Emotional freedom, I really really feel with this card again कि ये जो एक इमोशनल रोलर कोस्टर, एक तकलीफ़ और जो चीज़ वो फील करते हैं, वो उससे ख़ुद को आज़ाद करना चाहते हैं with this emotional freedom card. और वो इमोशनली ज़्यादा ओपन भी होना चाहते हैं, होते भी हैं समटाइम्स, और ज़्यादा होना चाहते हैं। We have manifestation, हो सकता है आप इनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, हो सकता है कि आप में से कुछ लोग सेपरेशन में हैं और आपका यूनियन होने वाला है, आप ये यूनियन मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Let's see more, unki feelings और उनकी थॉट्स, स्पिरिट, नेक्स्ट क्या होने वाला है, उनकी फीलिंग्स, थॉट्स, उनका नेक्स्ट एक्शन, उनका next action. Wow, the yin and yang, ये बहुत टाइम के बाद कार्ड आया है। नंबर 36 है इसका, नंबर 22, नंबर 13, ये नंबर्स देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। सो यिन एंड यांग, आप उनके लिए परफेक्ट हैं, आप दोनों एक दूसरे से बहुत डिफरेंट हैं, बट बहुत अच्छे लगेंगे एक साथ, मतलब बहुत अच्छा एक एक पावर कपल, एक मतलब जैसे आप दोनों में कुछ ना कुछ ऐसा है, आप फील करते हो कि कमी है ज़िंदगी में और दूसरा उसको फिल कर देता है, उस चीज़ को, मतलब उस कमी को महसूस नहीं होने देता है। आप दोनों ने लाइफ में कुछ ना कुछ फील किया है लॉस, किसी का रिश्तों के हवाले से स्ट्रगल थी, किसी की कुछ और चीज़ में स्ट्रगल थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों ने वो चीज़ एक दूसरे की ज़िंदगी में आके वो कमियां पूरी की। सो आप दोनों के लिए ये कनेक्शन इक्वली बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वाओ, लव, सो ये unconditional love, true love, real love वाली फीलिंग है। बेसिकली लव का कार्ड यहाँ पर आया है तो, और फिर yin and yang. I really feel this is so nice. तब this is true love. I feel बहुत ज़्यादा प्यार है इस कनेक्शन में आप दोनों के दरमियान। वाओ। तो बॉटम पर हमारे पास है सेरेंडिपिटी। सो आपका उनकी ज़िंदगी में आना, it was a miracle. They feel कि आप उनके लिए एक मिरेकल हैं, वरना मे बी उनको ऐसा फील होता था कि वो डेड हैं मे बी जब आप उनकी ज़िंदगी में नहीं आए थे। और इसका नंबर 29 है जो कि 11 बनता है, एंड मे बी 11 भी आपके लिए एक ह्यूज साइन हो। सो आपका उनकी ज़िंदगी में आना एक उनके लिए मिरेकल था। वो ये सोचते हैं कि आपका उनकी ज़िंदगी में आना मिरेकल है और उन्होंने ट्रू लव आपके साथ फील किया है। और वही मैसेज जो मैं पहले आपको दे रही थी कि आपका जो प्यार है वो बहुत मदरली है, बहुत फादरली है, चाहे आप मेल हो या फीमेल। तो ये एक बहुत ही ट्रू लव है जो कि एक ऐसी प्लेस से आ रहा है कि जो सेल्फलेस है, मतलब आपको कोई लालच नहीं है उनसे। और ये एक जेन्युइन लव वाली फीलिंग है कि आपको उनसे कुछ चाहिए नहीं है, आपको उनसे कोई लालच नहीं है, unconditional love. So basically they really really feel कि इस जो अभी हमारा वक्त चल रहा है, दौर चल रहा है, उसमें आप जैसा इंसान मिलना बहुत मुश्किल है। कहते हैं ना, चिराग लेकर भी अगर आप ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगा। तो ऐसी फीलिंग है। एंड मे बी ये इंसान इतनी डीपर लेवल पर जाकर आपसे कम्युनिकेट कभी भी ना कर पाएँ या कभी नहीं कर सके कि आपकी क्या वैल्यू है उनकी नज़र में और उनकी ज़िंदगी में। They really really love you. बड़ी अच्छी फीलिंग है। और on the other hand I feel कि एक बड़ी ही तकलीफ़ वाली फीलिंग है कि मैं कैसे निकलूँ इस इस ट्रॉमा से, इस तकलीफ़ में से मैं कैसे निकलूँ जो मुझे हॉन्ट करती है, जो मेरे इस इस खूबसूरत कनेक्शन को अफेक्ट करती है। ये भी वो फील करते हैं। Sometimes they feel really helpless and sometimes वो इस प्यार में बहुत ज़्यादा गुम होते हैं, बहुत पॉजिटिव फील करते हैं, मोटिवेशन फील करते हैं। इसीलिए वो समटाइम्स आपको बहुत शावर कर रहे होते हैं अपने टाइम, अटेंशन से और प्यार से, और समटाइम्स वो बहुत डिटैच्ड होते हैं क्योंकि उनको ख़ुद भी समझ नहीं आता कि वो कैसे उस फीलिंग को अपने दिल से निकालें। सो आई डू फील कि आप लोगों की सिचुएशन में होप है, बिकॉज़ यहाँ पर लव है। So as long as you love each other, understand each other, चीज़ें हील हो सकती हैं। आपके पर्सन डे बाय डे बेहतर फील कर सकते हैं, हील कर सकते हैं। सो यस, आई थिंक हमें दो और कार्ड्स <clears throat> ले लेने चाहिए या एक और कार्ड। ये दो कार्ड्स आ गए हैं। सो, पहला है हमारे पास passion, trust and follow your renewed passion in your love life and career.
So they do feel very passionate about you in this connection. आप भी ट्रस्ट करें जो आपके दिल में उनके लिए पैशन है, और अगर करियर के हवाले से आप पैशन फील कर रहे हैं तो उसको आपने फॉलो करना है। Second is nurture. As you nurture a child, you nurture your own inner child. Both activities are important for you right now. So maybe this is the thing जो आपके पर्सन कर रहे हैं, अपने इनर चाइल्ड को नर्चर करना चाहते हैं बिकॉज वो हर्ट हैं और कुछ मे बी कुछ ट्रॉमा ऐसा है जो उनके चाइल्डहुड से चल रहा है, कुछ के लिए मैसेज हो सकता है। और आपके, आपका भी कोई ट्रॉमा हो सकता है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है, जो मैं आपसे कह रही थी कि आप दोनों की ज़िंदगियों में कोई ना कोई कमी रही है जिसे आप दोनों ने एक दूसरे के लिए फिल किया है, पूरा किया है। आप दोनों इक्वली एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फील करते हैं। सो, कुछ ना कुछ में भी आप भी अपने अंदर हील कर रहे हैं, कुछ ना कुछ आपकी भी ज़िंदगी में ऐसा था कि आप उसको हील कर रहे हैं। इस कनेक्शन के बनने के बाद से आपको रियलाइज़ हुआ, वो चीज़ सरफेस पर आई और आप भी उसको हील कर रहे हैं और आपके पर्सन भी। So this is a very beautiful connection जिसकी वजह से आप दोनों ग्रो कर रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, आपके पर्सन भी, और आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। आई रियली फील कि जैसे आप दोनों की तकलीफ़ सिमिलर थी, किसी ना किसी हद तक कुछ ना कुछ था आप दोनों में सिमिलर था। आप दोनों बहुत डिफरेंट हैं, बहुत डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड्स से थे। जैसे ये हमारे पास यिन एंड यांग का कार्ड आया, बट कुछ तकलीफ़, कुछ चीज़ ऐसी थी जो आप दोनों में कॉमन थी, सिमिलर थी और उसने आप दोनों को कनेक्ट किया। So this is very beautiful and I feel कि इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं और अगर अभी आप लोग सेपरेशन में हैं तो आप लोगों का रीयूनियन होने वाला है। बट ये याद रखिए कि आपकी सोल्स हमेशा कनेक्टेड हैं। अगर आप थ्री डी वर्ल्ड में साथ नहीं भी होंगे तो आप हमेशा से कनेक्ट रहेंगे, करेंगे। चाहे आप दोनों डिफरेंट रिश्तों में बंध जाएं। Very specific message, I don't know मैंने कभी ऐसा मैसेज कोई डिलीवर किया है आप लोगों को या नहीं जब से मैं टैरो रीडिंग कर रही हूँ। इवन अगर आप डिफरेंट रिश्तों में बंध भी जाएंगे तो भी ये रिश्ता आप लोगों की ज़िंदगी में रहेगा, यानी आप एक दूसरे को याद रखेंगे अच्छे अल्फाज में, क्योंकि इस कनेक्शन ने कुछ ना कुछ ऐसा हाईलाइट किया है, कुछ ना कुछ ऐसा आपको सिखाया है जो आप कभी भूल नहीं सकते हैं। इस कनेक्शन का एक अफेक्ट, एक मार्क हमेशा आपकी ज़िंदगी पर रहेगा and in a very positive way. ये कोई स्कार या कोई दर्द छोड़कर नहीं जाएगा कनेक्शन। मतलब आप दोनों एक दूसरे के वेल विशर रहेंगे हमेशा। यहाँ पर नफ़रत का एलिमेंट नहीं है, रिवेंज का एलिमेंट नहीं है, बड़ा ही अनकंडीशनल लव है। सो अगर आप लोग साथ नहीं भी होंगे तो आप हमेशा ये चाहेंगे कि दूसरा इंसान खुश रहे जहाँ भी रहे। So it's a very deep connection which goes beyond love and passion.
So this is a very beautiful connection. तो आप लोगों ने सैड नहीं होना है। आप में से बहुत लोगों के लिए मुझे ये पॉसिबिलिटी लग रही है कि आपका रीयूनियन होने वाला है, क्योंकि ये इंसान आपके साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं। सो, बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपकी शादी भी इन्हीं से होगी। These are two beautiful cards जिससे हमें ये पता चल रहा है कि आपकी शादी के भी चांसेस हैं और यूनियन के भी। सो, ये थी आप लोगों की आज की reading friends. I really hope कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रही। अगर रही तो मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना आप लोगों ने नहीं जाना है। सो, मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ है, आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.